आज हम पढ़ेंगे लेक्चर नंबर 8 किसका लेक्चर नंबर 8 तो थर्मो डाइनेमिक का लेक्चर नंबर 8 ठीक है इसमें हम क्या देखेंगे इसमें हम देखेंगे यह हमने लास्ट क्लास में एक एक्वेशन हमने देखा था क्या एक्वेशन था यह आपका चेंज इन इन ट्रॉपी का एक्वेशन था यह एक्वेशन हम लास्ट क्लास में डेराइब भी किये थे और हमने इसको पढ़ा था अब यह आता है इस एक्वेशन को ना हम क्या करेंगे थोड हमें पता है, हमें क्या पता है, हमें पता है कि भाईया, क्या, कि ln x जो होता है, ये log x होता है, ln x क्या होता है, log x होता है, ने, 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 एक सेकेंड, हमें क्या पता है बच्चे, ln x जो होता है, 2.303 log x के बराबर होता है, ठीक, आप ये ध्यान नखेगा, ln x जो होगा, 2.303 log x के बढ़ाव होगा, फिर आप क्या ध्यान रखेगा, आप ये good evening money, money कनिश्का, एक और हमें क्या ध्यान रखना है, ln1, ln1 यानि कि मानलो t by t है, तो t by t कट के क्या हो जाएगा, ln1 होगा न, ln1 का value क्या होता है, हमेशा 0 होता है, जीरो होगा, ये आपको ध्यान रखना है, और क्या ध्यान रखना है, एक और आपको ध्यान रखना है, कि log 10 का value क्या होगा, कोई बता सकता है, क्या, 1, बिल्कुल सही, अच्छा, ये दीपक का वास था न, किस बच्चे ने वोला 1, गोपाल, अच्छा, ये last class में एक बच्चा बहुत तेज तेज बोल रहा था, ठीक, तो देखो log 10 का value क्या है, 1 है, log 10 का value 1, ये आप तीन चीज ध्यान रखेगा, अब देखो, इसका use करेंगे इस equation को break करने में, कैसे break करेंगे, तो देखो, बहुत आसान है, delta S, nCV, ln को हमने क्या बोला, ln को हमने बोला, 2.303 log लिख ल 2.303 log T2 upon T1, क्या लिख देंगे क्या, क्या इसको लिख सकते हैं, क्या बोलो, ज्यादा रात हो गई है, इसका अंतलवी है, नहीं कि क्लास में सो हो जाना है, बोलते रहना है, ठीक है न, और गोपाल तो बोली रहा, बाकी बच्चे भी बोलेंगे, जैसे गोपाल की वाज आ हो जाएं रहे है, एक दम, हाइट इंटेंसिटी के साथ, वैसे ही बाकी बच्चे भी, हाइट इंटेंसिटी के साथ, बोलेंगे, 2.303, क्या होड़ा है, लॉग V2 upon V1, क्या लिख देंगे क्या, देखो हमने क्या क्या होटा के लॉग किया, तो लॉग हटाने के लिए, तो तो क्या ख़रना होगा लॉग हटाने के लिए 2.303 से मचंग नहीं रहता है तो यह वो जाएगा क्या तो यह आपका इक्वेशन का एलेंस से हम लॉग के फॉर्म में ले गए अब अब क्या करेंगे अब देखो अगर मालो temperature टेंप्रेचर कॉंस्टेंट हो जाता तेंप्रेचर कॉंस्टेंट हो जाता यानि कि टी टू अपॉन तो कट जाता यानि कि टेंप्रेचर कॉंस्टेंट पर यह क्या हो जाता और लोग वन का वैलू जीरो यानि कि यह पूरा जीरो जाता तो डेल्टा इसका वैलू जब गर मालो इसाम में यदी वॉलूम कॉंस्टेंट कि यानि कि iceo कोडिक हो जाए तो वॉलूम कॉंस्टेंट तो क्या हो जाएगा वीटू अपन वी वन कि जाएगा यह पूरा टर्म जीरो तो क्या हो जाएगा बचे तो अगर मालो प्रेशर पॉंस्टेंट हो जाएगा यानि कि आइसो बारी तो यह कट जाएगा और क्या हो जाएगा यह पूरा इलिए तो क्या फर्मूला हो जाएगा डेल्टा स का अब देखो इसका यूज कहां हो रहा है तो इसका यूज यहां पर हो रहा है कहां पर यहां पर आपको दिया हुआ है आई सो बारी प्रोसेस क्या दिया हुआ है आई सो बारी तो आई सो बारी प्रोसेस में क्या हता है प्रेस अच्छा यह लास्ट वाला टर्म केवल क्या है कि टीटू अपउन वाला टर्म है आई सबारी कमें केवल क्या हो जाएगा क्या हुआ चाइगा और फॉर्मूला क्या बचे बचेगा केवल ए न सी बी एलन अरे समchain जाए और जो है अगला है आई सो थर्मल प्रोसेस यानि की टेंपरेचर तो टेंपरेचर कॉंस्टेंट यानि की टेंपरेचर का टर्म कट गया क्या बचा तो बस बॉलूम वाला टर्म बच गया समझ में आया तो आप बताओ ये कुशन का एंसर हां बच्चे टेंपरेचर कॉंस्टेंट होगा तो एलेंट टीटू बाई टीवन कट के क्या बच्चे एन सीवी एलेंट वान और एलेंट वान का वैलू जीरो तो क्या ये कट नहीं जाएगा और ये नहीं बच जाएगा बताओ ठीक है ना तो हमारा ये टंपरेचर कॉंस्टेंट होगा तो ये बच गया तो लो ये बच गया अब ये इसी फॉर्मूला का यूज करके नेग्स्ट कोशन में यह फॉर्मूलाई तो इसका मैं poll generate कर रहा हूँ आपको poll में इंसर देना है poll generate किया जाए क्या इसका मैं poll 38.3 D option अरे यार यार ये तुम बच्चा सही answer पहले ही बोल दिया poll generate करने से पहले Mr. D option है मैं इने class में तो बहुत intelligent बच्चे है यार मैं poll generate भी नहीं किया पॉसन मताया है वी नि इस बच्चे इंसर भी दे दी किसकंड़ था बच्चे वह नाम बताना प्रा जो बच्चे इंसर दे रहे हुँन मैं ऑन में bitico मतलब आपकी हुँउइस बहुत तशह मेरे भावग दीरे आ रहे है क्या नो सरफ बच्चे आपको अगर वाइद दिर आ रहे है ना तो आप यह पून का यूज कर रहें कभी ऐसा होता है ना हमारे फोन में प्रॉब्लम होता है ना तो आप यह फोन का यूज कर लो नहीं तो कलास को एक बार लिव करके आप कर लो में भी आपकी problem solve हो जाएंगो तो देखो यह बाकी दो बच्चे के cancer आ गया मैं एक बार इसको जल्दी से बता भी देता हूं कि डेल्टा इसका यहां पर कौन सा फर्मूला लाइगा इन CEO एल एलन विडींट्वर अपन लाग वालग वाला कटिंती एंसीवी है निए ओल्डुएल लॉजिवी तोन गव्ठ सब्ण। उताइगा नया mystique log 2.3 log v2 upon v1 और 2.303 से multiply करते हैं इसको पहले लिखना चाहिए तब अच्छे कहेंगे कि सर यह क्या कर दिया है इसको मैं ऐसे लिख देता हूँ 2.303 nr log v2 upon v1 तो यह बताओ क्या इन का value question में दिया हूए क्या तो देखो यह तो in दिया ओऊ दो इन आपका गया क्या हो गए टूमोल हो गया मार का value क्या होगा तो देख ओ पॉसन आपका jool में है तो इस लिए option jool में तो आर के value हो जागा 8.314 ठेक और va2 का value क्या होगा v2 जो है देखो तो expansion कर रहा है, question में क्या कर रहा है, gas expansion कर रहा है, यानि कि 10 से क्या हो गया, 100 हो गया, gas का expansion 10 से 100 हो रहा है, यानि कि V2 क्या हो गया, V2 तुम्हारा 100 हुआ, और V1 क्या हुआ, V1 तुम्हारा 10 हुआ, तो तुम log V2 अपन V1 रखोगे तो क्या हो जाएगा, log V2 अपन V1 रखोगे, तो यानि की log अप ओन अंपन तेन यानि की क्या हो जाएगा log 10 और log 10 का वैलू हमने पढ़ा ही वान तो या इसका वैलू 1 हो जाएगा इन का वैलू यहां पर हमने आ रहा हा क्या मैं सर्कल कर देता हूं जुसरे कलर से अ गया ईन का वेलू यहां डिया हुआ है R का वेलू आपका का है R का वेलू यहां पे है और बाकी आप वेलू पुट करो डेल्टा अपका निकल जाएगा किसी बच्चे को यह कोश्टन नहीं समझ जाया हो कोई डाउट हो तो बोलो सार आप तो अच्छा पढ़ाते हो थैंक यू अभिशेक तो बोलो किसी बच्चों को ये डाउट हो तो बोलो सबको क्लियर तो ने नेक्स्ट पॉस्टन दे रहा हूँ देखो ये आपका सॉलुशन यहां पे दिया हुआ है आप लोग इसका भी help ले सकते हैं घर पे यहां पे R by mistake छोट गया है देखो यहां पे क्या है ये N हो गया ये R हो गया ये V2 हो गया और ये V1 हो गया तो लोग तब तो दिया हुआ है तो इस solution भी आपको दिया हुआ है और हम आगे बढ़ते हैं ये question है the process with negative entropy chain आप बच्चे इसका answer पोल में दीजिएगा कोई बच्चा बोलेगा नहीं क्योंकि मुझे पता नहीं चलेगा कि किसने answer सही किया इसने गलत तो इसका answer पोल में आपको देना है बच्चे अभी तक आ रहे हैं या बच्चों सो गए थे क्या जो अलेट से आ रहे है चलिए पोल आपके पास जेनेट हो गया आप बताईए इसका answer कि अभी दॉक्पट घेंश आपके बच्चे दिए देंश्ड़े हैं कि लिए को और पाभू़े पीवश्चे पता ही नहीं चल रहा है अच्छा कोश्चन नहीं पता चल रहा है एक सेकेंड देखो कोश्चन कहा रहा है दप्रोसेस विद निगेटिव इन ट्रॉपी कि ये जो प्रोसेस है इसका निगेटिव इन ट्रॉपी इस वोड पूल नहीं आ रहा? पूल नहीं गया क्या बच्चे? तर आ गया, भोट कर दिया. और सभी बच्चे के इंसर भी सही है, बस दो बच्चे ने गलग सही है. बक्षे के चोड़के बाकि सभी बच्चे ने इंसर सही किया, जिसने इंसर पता नहीं चल रहा हो, आप question समझें नहीं समय आ रहे हैं, सभी बच्चे को छोड़के बहुत बढ़िया, एक बच्चे ने और निश्टेक किया, देखो, question क्या का रहा है, अब निगेटिव इंट्रॉपी का हमने एक concept पढ़ा था, क्या था, कि हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था, क्या पढ़ा था, क्लास में, ये आपका classroom है, हमने बोला था, कि बेटा, भूलो तुम किसी दिन तुम क्लास में क्या चले गए, क्लास में तुम पहले चले गए, तुम क्लास में अकेले हो तुम चुपचा बैठे होगे, किस से बात करोगे, किस के साथ लड़ाई जगड़ा करोगे, तुम चुपचा बैठे हो, यानि कि तुम्हारा इंट्रॉपी क्या था, कम था, जब क्लास में तुम्हारा इंट्रॉपी क्या था, कम था, हमने ये पढ़ा था, फिर क्लास में यह गेम खेलिएगा, in fact, गेम खेल से खेलते ऐसा भी होगा, कि आप लोग आपस में लडाई चगरा भी कर लो, यानि कि क्लास में जब बच्चे बर रहे थे, तो entropy क्या कर रहा था, बर रहा था, यानि कि entropy हमने क्या पढ़ा था, entropy एक extensive property होता है, जो कि directly proportional होता है, amount के, entropy amount के directly proportional होगा, amount मतलब entropy mole के directly proportional होगा, किसके, mole के, यानि कि जब भी संख्या बढ़ेगा, कहां, product का संख्या बढ़ेगा, mole बढ़ेगा, तो entropy बढ़ेगा, क्या हमने बोला, जब भी product का संख्या, यानि कि mole बढ़ेगा, तो entropy बढ़ेगा और entropy बढ़ने का मतलब होता है entropy positive लेकिन question में क्या पूछ रहा है entropy इसको चाहिए negative तो entropy negative कब कैसे होगा class में बच्चे बढ़े थे तो entropy बढ़ा था class में से बच्चे को फिर मालो चुट्टी हुआ फिर आप सारे frame चलेगा घर आप class में अखिले बचेए है कि किसमें product का mole कम हो रहा है ठीक है ना तो पोल में बहुत बच्चों ने answer सही दिये थे only 2 और 4 छे बच्चे के answer wrong थे वो बच्चे के answer किसके wrong थे वो मैं अभी बाद में देखूंगो class के बाद में और किसके सही थे वो मैं क्लास के बाद सभी की नाम देखूंगा, तो देखो, the process with negative entropy, negative entropy पोचा, तो entropy घटाना है, यानि कि बच्चे कम करने है, क्लास में बच्चे कम करने, amount में बच्चे कम, तो पहला reaction क्या करा है, dissociation, यानि कि CSO 4 था, वो टूट के किसमें बना, यानि कि पहले एक बच्चा था, बाद में दो हो गया, तो क्लास में क्या हो गया, एक से दो हो गया, पहले एक बच्चा था, बाद में क्लास में क्या हो गया, दो बच्चे, तो बताओ, इसमें इंट्रॉपी निगेटिव या पोजिटीव, बताओ, पहला आप्शन सही है गल क्लास में बच्चे क्या कर रहा है तो क्लास में बच्चे क्या हो रहा है एक से दो हो गया प्रोड़क्ट क्या हो रहा है देखो मतलब आयोडीन क्या होता है और यह क्या होता है इसको पानी में आप डिजॉल्व कर दिये तो आयोडीन आपका लिक्विड एस्टेट में हो गया तो आपको ही पता है लिक्विड का इंट्रॉपी बर रहा है तो यह ऑप्सण भी गलत हुआ ना क्यूंकि हमें क्या चाहिए तो यह ऑप्सण भी हमारा गलत अच्छा ऑप्सण नमबर डी के बारे में अब क्या कहना है एस अब्लीमेशन मितलब क्या होता है इसमें भी बढ़ रही है लेकिन हमें क्या चाहिए ना हमें चाहिए नेगेटिव इंट्रॉपी बढ़ रहा है तो लो यह अगला सी ऑप्शन क्या का रहा है कि अमोनिया का बनना किस से एंटू और एजटू तो एंटू आप्से बन रहा है नेगटिव बिलकुँ शहीं और ऐसे भी तुम सोच लेक्ते हो एंटू प्लस 3 मोल एजटू बनता है क्या तू एनस थ्री टू एनस थ्री एंटू प्लस अच्छा बचा यह होता है ना यह जो तुम बोलाओ गैस है solid नहीं यह ammonia भी न आपका gas ही रहेगा यह सब गैस है ठीक है लेकिन वह concept नहीं तुम यह देखो पहले क्लास में क्या है बच्चे एक बच्चा है इंटू क्या है एक और तीन hydrogen कितना है तीन तो क्लास में पहले कितने बच्चे थे टोटल 4 बच्चे थे लेकिन प्रड़क्ट में कितना हुआ टोटल 2 बच्चा ही हुआ यानि कि पहले 4 बच्चा था क्लास में बाद में 2 बच्चा बच्चा यानि कि बच्चे Só Sydney क्या हो रहे कम हो रहे क्लास में इस्टुडेंद कम हुआ है यानि की इन्ट्रफि कम हो गया तो आप Summer ंबर आपका सही हुआ क्यूं क्यूंकि पहले मोल ज्यादा थे पोडत में मोल कम हो गया समयमें है क्या क्या समयमें आया किसी को भी डाउट होगा तो वो पूछ सकता है नहीं डाउट है तो यह आपका यहां पे solution भी हो गया और आते हैं आज का हमारा पहला topic जो की है गिफ्स फ्री इनर्जी यह आपका इस क्लास का पहला topic और यह सर अवांति मॉडल प्रोवाइड कराता है तो है क्या हाँ आपको डेली डीपी पी आपके ग्रूप में मिलता है ना आप उसको सौल कोई यह दो डीपी आपको मिल गया पहले आज दो और जाएंगे आपके वाट करके वाट्स फूर्प में आपको ग्रोवाइड किया जाए गएंगे जिस वाट्स ब्रूप में आपको क्लास का लिंक किया सक्वि convince कि वैंगे और आज फिर जाएगा आपको न आज पिर जाकर ठीक और गैज बिनिया यह पच्छी पीट यह नहीं आ गया कि मैं पढ़ारा ह इसको नतलब भेजता हूं आज धीदिवी और अज वाले फिर से बोलने नहीं गया देखो गिस फ्री मिटिंगी धीघिया सब वहां पे आएंगे सब वहां पे हैंगा ठीक है न देखो लोट्स नहीं चाहरा है चला जाएगा ठीज देखो गिफ्स-free-energy आज का हमारा पहला concept है गिफ्स-free-energy बडरा घट्व्स-free-energy बड़्डिया नाम है या गिफ्स-free-energy नामी या यह नाम ही यह वोडिंग है तो यह क्या होता है पहले इसको हम बत पढ़ते हैं इसको पढ़ने से पहले हमें एक जवाब दीजिये इसको पूंटेनियस एकसन क्या होता है इस पूंटेनियस यह ची लागता जो अबना पुल रहे हैं क्या है आप लुदिया जो बुलूषि नदो यह पर दो चीरिये थे कबुलतर थे इतना चाही एश्टूरिच से पढ़ा था इस पॉंटेनियस रेकसन अपने आप हो जो reaction अपने आपको तो ये देखो ये तो कहने में बहुत आसान लग रहा है जो reaction अपने आपको लेकिन लोगों ने सोचना सोचा पहले कि अच्छा कोई ऐसा तरीका होता जिससे हम पता कर लेते कि ये reaction spontaneous है और ये reaction spontaneous ने नन-spontaneous है तो लोग सोचे कि कुछ तरीका इसका ढूंड़ना चाहिए तो क्या तरीका ढूंड़न तरीका नंबर वन क्या था लोगों ने बोला कि क्या बोला कि भाईया ये देखो जब तुम गर्म पानी को कहां रखे तुम जब गर्म पानी को टेबल पे रखे तुम पानी क लगार आप थंदा हो जा रहा है तो तो क्या बोला डेल्टा एच वो रियक्शन क्या है भिया जब हम गर्म पानी को टेबल पे रख रहे हैं वह आपने आप थंदा हो रहा तो वह रियक्शन एक्सोथर्मिक या इंडो थंडह एक्स्टेश और अगरम यहां रखी को अरे ग ब्लाइस पर जब गशन कर दिये और उसको टेवल पर रखागो को तो हमेशा थंडा होगा ना तर्व एक्षुटर्मी की पर यह रहा हैं, हाथ तो नहीं नजलेंगा नार्मल टेम्परेचर पर आजाएगा तो देखो वह रियक्षन एक्सटर्ली तो लोगों ने क्या बोला कि वो reaction अपने आप हो रहा है, अपने आप ठंडा हो रहा है, यानि कि exothermik को तुम क्या बोल दो, spontaneous, सारे लोग खुश होगा कि अरे बहुत असान concept मिल गया, कि exothermik reaction को क्या बोल देंगे, spontaneous सारे लोग खुश, और exothermik मतलब क्या होता है, delta H negative, तो उन्हों सारे लोग खुश होगा, कि जिसका delta H negative, यानि कि exothermik reaction, यानि कि spontaneous, तो इसी से, मालो पहला concept आया, तो इसी का ठीक उल्टा लोगों क्या समझा, कि जिसका delta H, इंडothermik हो जाए, यानि कि जिसका delta H, positive हो जाए, उसको वो non spontaneous, non spontaneous, सारे लोग खुश, यार, यार, एक नया concept मिल गया, हमें कोई tension नहीं है, लेकिन ये fail कर जाएगा, और मुझे उमीद है, इस class का एक बच्चा fail कर देगा, कोई न कोई fail कर देगा, कैसे, आपको fail करना है, इसको एक example देखे, कैसा example, आप एक इंडothermik का example, इंडothermik reaction का example देजिए, जो की spontaneous हो, क्या हो, आप एक इंडothermik का example देजिए, जो reaction spontaneous हो, क्या आप दे सकते हैं, चाय का cup, चाय का cup क्या हो रहा है, चाय का cup गरम है, तो गरम से वो ठंडा हो रहा है, तो की एइस पान् टेंटेनेश कि आंप नंभीन आपने क्या बोला भच्चेwhat और ढमेन का अश कंवा यह हम कह सकते हैं ऐसा भाइया है लेकिन बहुत बच्चों को यह में भी नहीं पता होगा ड़ाईइस क्या होता है कोई और बच्चा कोई और एक्जांपी कोई और बैच्छा अगर आइस को हम दाइज भी यह सही बोल रहा है नवीन अविसेख ने सही बोला बाकी बच्चे और पूर्टर नभ्या ने भी सही बोला इवापूरेशन आप अपटर देखो इवापूरेशन आप वाटर यानि कि लिक्विड जो है वो क्या हो गया लिक्विड वेपर में कनवर्ट हो रहा है लिक्विड वेपर में कनवर्ट हो रहा है जैसे एक ग्लास में तुम पानी रखे वो अपने आप कम होने लगा है यानि कि वेपर में कनवर्ट हो रहा है पर कपूर को भी बोल सकते हैं हम बोल सकते हैं ठीक है हां कपूर भी मतलब अ लिक्विड वेपर में बन रहा है यानि कि डेल्टा एज क्या होगा पॉजिटिव क्यों कि तुम्हारा पानी सरांडिंग से हीट गेन किया और वो पानी सरांडिंग से हीट गेन करने के बाद में क्या हो गया वेपर में कंवर्ट हो गया तो डेल्टा एज पॉजिटिव यान हो गया अब जो सैंटिस्ट पहले बोलते थे कि भाईया एकसो थर्मिक इस्पॉंटेनियस है और इंडो थर्मिक नॉन इस्पॉंटेनियस यह तो गलत बोल दिए अब फिर से लोगों के सामने समझ से आई कि कोई नया तरीका ढूना जाए यह तरीका काम नहीं किया कोई नया तरीका बता जाए जिससे हम पता करें कि कौन सा स्पॉंटेनियस है और कौन सा नॉन स्पॉंटेनियस है तो नभ्या कहीं एक्जामपल लेके साइन्टिस्ट ने सोचना चालू किया कि यह फेल कर गया तो कोई और तरीका देखो इसमें तुम बताओ लिकवीट से भेपर में कंवर्ट किया तो क्या इनट्रापी वढ रहें vegetable है यह से और अधाय है क्यों क्योंकि लिकवीटसे भेपर है बना तो उन्होंने क्या बोला जब टेल्टा ईस पॉजिटिव हो झाया यानि की डेलटा इस बढ़ेगा तो यही एक्षम तो अपने अप से या फिर इसको बोल सकते हैं डेल्टा ऐसे यदि पॉजिटिव हो जाए तो रियक्शन इस पॉन्टेनियस और इसका प्रूफ यूर ने दे दिया क्या तुमारा कैसे प्रूफ दे दिया कि जैसे आइस्क्रीम है आइस्क्रीम तुम टेबल पर रख रहे हो वह मेल्ट कर गया तो मेल्ट कर गया यानि क्या होगा है सॉलिट से वह लिक्विड में आ रहा है और वह अपने आप मेल्ट हो रहा है आइस्क्रीम सॉलिट से लिक्विड में और अपने आप मेल्ट हो रहा है यानि कि उसका इंट्रॉपी बर रहा है सिमिलरली लिक्विड तुमारा लिक्वि यां असानी से पता कर सकते यह इस इसमें क्या होता है लिकवीड इसमें क्या होता है लिकवीड आपका गैस में लिक्वीट्ग का रहे है है में यानि विक्विट्ड हो रहा है और यह अपने आप कंवर्ट होता है यहां पर ड्लता है यहां बलता है द्लता है वेफ फैल कर गया हम दो जूगार लगाय थे हम दो एक उव्ज कर गया है कि एक 308 की एक्सामने करें ऐस्पॉंटेनीया धिक्रिलक गया दूसरा हमने बोला स्फॉंटेनीयज ऑगा त्our टो हमारे गिंभ्स hiring यह बहुत बोड़िंग लगता है दिय joyful को वह अब वह आसा equation देते हैं कि सारी समस्या ही खतम हो जाती है यानि कि सारी problem solve तो गिफ साब क्या equation देते हैं वो देखो बहुत intelligent आदमी थे वो पहला property भी यूज कर लिए यानि कि delta h वाला भी और दूसरा delta s वाला भी property यूज किये और एक अपना नया equation देते हैं क्या equation दिए g is equal to h minus ts और इसी को हम क्या लेख सकते हैं delta g is equal to delta h minus t delta s ये उनका equation था और इन्होंने क्या बोला इन्होंने बोला सुनों दुनिया वालो delta g delta g यदि आपका negative हो जाएगा delta g negative हो जाएगा तो तुम लोग reaction spontaneous बोलना delta g positive हो जाएगा तो तुम सब reaction non spontaneous बोलना और क्या बोला delta g यदि 0 हो जाएगा तो तुम इक्विल बिरियम बोल देना कि reaction इक्विल बिरियम स्टेट पे है लो और ये ना कमाल की बात यह है कि ये कभी फेल नहीं करेगा गिफ्स फ्री इनर्जी आपका कभी फेल नहीं करता है तो गिफ्स फ्री इनर्जी यानि गिफ्स आपने क्या बोला delta g negative तो reaction is spontaneous यानि कि reaction अपने आप हो रहा है delta g positive यानि कि reaction non spontaneous और delta g 0 यानि कि reaction इक्विल बिरियम समझ में आया क्या तो देखो बहले इनर्जी गिफ्स का नाम बहुत boring हो बट इन्होंने एक ऐसा यह दिया equation जिससे सारी problem ही solve हो गई और यह कभी फेल नहीं करेगा तो एक question यहाँ पे आपके पास है इसका जल्दी से जवाब दो बहुत easy question है बताओ कौन सा statement सही जल्दी बताओ माई कौन करके कौन बच्चा पहले देगा एक ही बच्चा को जवाब देने का मौका मिलेगा जो सबसे पहले जवाब देगा बी और मनी चाया कनिश्का बहुत आसान है अब सभी बच्चे ने नवीन भी सही बोले हिमा सर्वी रक्षा हिमान्सू सबसे देखो क्या पहला option क्या करा डेल्टा जी पॉस्टीव तो रियक्षन स्पॉंटेनेस यह तो गलत हो गया नो डेल्डा जी पॉस्टीव पे रियक्षन तो नॉन स्पॉंटे इसने क्या दिया नॉन इस्पॉंटेनेस तो यह option भी गलत ऑप्षन नंबर इसी क्या कर रहा है डेल्टा जी जीरो के ब्राबर है तो रियक्षन इस तील मूबी रियक्षन अभी वी मूब करेगा नहीं जैक्षन तो एक्विडियम पर होता है तो आपका बी option से ही बाकि सब गलत किसी बच्चे को डाउट किसी को कोई डाउट नहीं समझ मैं याओ तो पूछ ले हैंड रेस करें simply मैं फिर से समझा दूंगा तो अब हम आते हैं गिफ्स के जहां पर थे अब देखो ये गिफ्स का कुछ equation हो गया अब कुछ इसके case पढ़ेंगे case यानि कि वो सरवाले case नहीं ना ही जो case में कदमा होता है वो case भी नहीं case 1,2,3,4 जो आप मैंत में पढ़ते हैं वो ऐसा case case number 1 इन्होंने क्या बोला कि जब delta H negative होगा क्या delta H negative होगा और negative होगा मतलब क्या हुआ है 130 और क्या बोला delta H positive होगा delta H positive होगा तो reaction हमेशा spontaneous होगा चाहे तुम कुछ भी कर लो reaction हमेशा spontaneous होगा यानि कि वो reaction हमेशा अपनी आप होगा कब जब delta H negative देखो वही दोनों term है जो पहले fail हो रहे थे ना वो fail क्यों हो रहे थे क्योंकि एक एक कर क्या रहे थे पहले आया था delta H negative वाला कि मतलब 100 थर्मिक वाला क्या आया था पहले 100 थर्मिक reaction होगा तो spontaneous अकेला आया था वो fail कर गया फिर बाद में क्या था एक सांथ में रहेंगे तो हमेसा spontaneous होगा तो खैर यह तो याद करने वाली बात नहीं आप कैसे याद रखेगा कि तुम ऐसे ध्यान अखना कि delta H negative कर देना एक negative तो तुम किसको negative रखोगे तो तुम आप ऐसे ध्यान कि पहला को negative रख लो किसको negative रखो यानि कि एक सो थर्मित रखो delta H को negative रखो और दूसरे को positive कर दो और हमेसा spontaneous कर दो ठीक तो इसको तक है यह ध्यान अखने की बात हो गई बाकी इसको समझ भी लेते हैं ऐसा क्यों हो रहा है तो देखो इनके equation में ही इसका answer छुपा हुआ है यही इनका equation था ना equation तो यहीं था म हाल लो क्या करः delta है रॉपा आगरी कि यह आपका negative हो गया और क्या करऄ डेल्ता इस positive यानि की ये आपका positive हो गया पहला आपका negative हो गया दूसरा आपका positive हो गया तो क्या बताओ यह 친र कभी भी positive सकता है क्या है क्या है ते यह पर यह तुह और तो निगेटिव में तुम कुछ और निगेटिव एड करोगे तो तो हमेसा नीटिव याएगा नज fluctu vale तैसे म latch लो तुम किसी से करज ली है 100 रुपया और तुम 50 रुपया और और करज ले लिए तो क्या तुम्हारा करज ख़तम हो जाए। नई तुम बेंक से माननों पांसो लोन ले फिर तुम हजार पर और लोन ले ले तो यह आपको समझ में आया क्या अब आता है केस नमबर फू अरे सर अचानक से में यह कुछ हावास नहीं दिया था सेर बोल रहे थी लायन आफ लोग नहीं सुनें इस फिर आपके पीछह बोल लगा क्या अरे केस टू प्याते के स्टू क्या बोल रा डेल्टा एच देख ठीक उल्टा अलेना थी कुल्टा लोकर तो तुमारा पूर्णीन साल मृए को तो तुम ठीक उल्टा लोग यानि कि डेल्टा एस इस बर पॉजिटिव लो यानि कि रियक्शन इंडो थर्मिक ले लो तो पहला पॉजिटिव लो तो दूसरा नीगेटिव ले लो तो यह रियक्शन बताओ क्या होगा हमेशा अब यह तो ध्यान रहकना है कैसे देन अगना है तूम इंडो थर्मिक लो यानि कि ध्यान ऐसे रखो कि डेल्टा एच को पॉजिटिव लो तो पहला पॉजिटिव लो दूसरा नीगेटिव ले लो रियक्शन हमेशा नॉन इसको भी कैसे समझेंगे एक्वेशन से हम समझ सकत एक्वेशन क्या है डेल्टा जी इस इक्वल टू डेल्टा एच माइनस टी डेल्टा एस देखो यह तुम्हारा क्या हो रहा है पॉजिव तुम ले लिए और यह तुम निगेटिव ले लिए तो यह निगेटिव ले लिए यहां पर अल्रेडी एक निगेटिव है तो तुम्हारा पॉजितिव ही एंसर रहे गा रहेगा पॉजितिव ही एंसर मिलेगा अब लोक वर सोड शुनाई दे रहागा कोई साउंड मैं यह सदा है मैं पता नहीं आतंग हो गया या लब लास में बार बहुत सोड हो दो अच्छा बच्छे वो भी होगा वो भी होगा कुछ से भी कर सकते हैं अभी यह हम ना केमिका लिकिन विल्यम करेंगे एक सिकेंड हेलो देखो बच्चे डेल्टा जी यह हम दो केस पड़ें यह आपको ध्यान रहेगा क्या डेल्टा जी इस इकोल टो डेल्टा इस माइनस टी डेल्टा इस तो यह आपका हमेशा पॉजिटीव हो रहा है तो हमेशा पॉजिटीव हो रहा है तो रियक्शन क्या लिखा वगो यहां पर देखिए डटा है डेल्टा Department कि ईक सोतरमिक डेल्ट इस निगेटीव दिया हुआ है यांनि कि निगेटीव और यहां पर तुम्हारा DONGD एकWhite एक निगेटिव यानि कि डे लटा एच निगेटिव दूसरा पॉस्टीव तो रियक्शन हमेशा haspon tainyos क्या रिक्सर हमेशा इससपॉंटीनेस होगा क्या बताओ यह सो जी सो सूरा में क्या धिया है एक तुम्हारा पॉजिटीव धिया हुए पहला पॉजिटीव ड्येट्स पॉजिटीव याने कि इंड़ो थन्मस के तो पहला आपका देखें झil पॉस्टिनेस का डेल्टा जी निगेटिव होता है तो यह हमने दो पॉइंट कवर किया अच्छे नभ्या ने यह हैंड डाउट है क्या बच्छे सुइटेश किया बॉस जी तोतीवाणों अच्छे सुअतर बॉस्टिनेस कवर सुफ to none गये तो अच्छे क्या करणें यह यह एक्छ पॉस्टिव मतलब होता है क्यी बता रहा है क्योदू वेक्टर क्वांटिटी वेक्टर क्या होता है डेर्यक्शन क्या होता है मैग्निटीुट क로 क awfully कुल्स, डेल्टा है और वह रहा है कि इसके डेल्टा अज्या ककूप ढonse you महलमो माइनस 15 है ना तो यह माइनस की वहलो क्या बता रहा है heat release कर रहा है यानि कि एक सो थन्वी 50 मतलब मद्क 25 जyof चαण माइनस 15 mm से ज्यादा होगा है नाsc ach 003 न is a आगे बढ़ते हैं, case 1, 2 हमें अब ध्यान रहेगा, case 3 तो बहुत असान है, case 4 बहुत असान है, case 3 में क्या करना है, कि सभी को plus ले लो, delta S को भी positive ले लो, और delta H को भी positive ले लो, दोनो positive ले लो, अब देखो जब दोनो positive होगा ना, तो reaction ना तो spontaneous होगा, ना तो non spontaneous होगा, reaction कुछ भी हो सकता है, अब reaction कुछ भी हो सकता है, तो question आता है, भाईया, reaction कुछ भी हो सकता है, तो क्या होगा, क्या ये spontaneous होगा, या non spontaneous, कैसे हो, तो कोई तरीका बताएं, होते हैं उसके लिए तो कोई जन्जाटी नहीं है इसमें यह होगा कि भाया रियक्शन इस पॉंटेनियस कब होगा बताइए डेल्टा इस नहीं यह देखो आपने सही बोला टेंपरेचर वाला कुछ लेकिन आपने गलत बोला क्यों आपने भूल गया है देखो टेंपरेचर हाई रहेगा तो तुम्हारा रियक्शन स्पॉंटेनियस कर लाएगा अब तुम कहोगे सर यह में याद कैसे रहेगा तो याद ऐसे रहेगा कि डेल्टा इस पॉस्टिव और डेल्टा इस पॉस्टिव यानि कि दोनों पॉस्टिव दोनों पॉस्टिव मतलब क्या हुआ है एक क्लास्रूम में बच्चे पॉस्टि तो जब class में delta S और delta H यानि कि दोनो positive है यानि कि student high है अच्छे बच्चे हैं तो आपको क्या रखना वा temperature high रखना गा तभी reaction is spontaneous होगा temperature यानि कि question का level high रखना पड़ेगा जैसे ही आप question का level low किजेगा class में low intelligent बच्चे बैठे हैं आप question का level low किजेगा यानि कि क्या किजेगा question मतलब temperature आप low किजेगा तो वो class के बच्चे leave करके चले जाएंगे यानि कि reaction क्या हो जाएगा non spontaneous तमझ में आया क्या क्या यह ध्यान रहेगा क्या हमने क्या बोला delta h मतलब बच्चे तो यह जो बच्चे है यदि positive बच्चे यानि कि अच्छे बच्चे हैं तो आपको question का level high रखना होगा अच्छा रखना होगा question क्या temperature temperature क्या माल रहे question तो question का level high रखना है तब जाके reaction spontaneous होगा बच्चे class में जूरे रहेंगे जैसे ही आप temperature low किये यानि कि question का level low किये तो बच्चे लीव कर जाएंगे यानि कि reaction non spontaneous हो जाएगा सायद यह अभी आपको थोड़ा पटा लग रहा होगा case 4 में यह और अच्छे से clear हो जाएगा same example लेंगे और क्या example लेंगे case 4 का example हम same लेंगे कि इसमें दोनों negative ले लेना है क्या negative लेना है delta S भी negative और delta H भी negative तो देखो जब class में दोनों negative है यानि कि बच्चे weak है कमजोर student है तो आपको क्या रखना होगा question का level low रखना होगा class में जब weak student है तो आपको question का level low रखना होगा यानि कि temperature low रखना होगा temperature low रखेगा तब जाके class में बच्चे टिकेंगे तब ही reaction आपका spontaneous होगा लेकिन जैसे ही बच्चे low level के है यानि कि negative है और आपने question का level high कर दिया यानि कि temperature आपने increase कर दिया तो reaction क्या हो जाएगा non spontaneous होगा बच्चे class leave कर जाएगे क्यों क्योंकि class के बच्चे week है आपने tough question पुछ दिया उनसे solve नहीं होगा वो बच्चे leave कर गए यानि कि non spontaneous होगा तो क्या समझ में अब ध्यान रहेगा क्या क्या यह तरीका आपको जाद रहेगा क्या किसी को नहीं समय है क्या यह spontaneous का चारो केस किसी को नहीं समय है hand raise करेंगा मैं अच्छा अब इशेग ने hand raise किया फिर से बताना है बच्चे देखो मैं फिर से case 3 और 4 बताता हूं case 3 मैंने बोला कि जब दोनो positive रहेगा क्या रहे दोनो positive रहेगा तो बताईए क्या हुआ तो जब दोनो positive रहेगा यानि कि delta H दोनो positive है तो क्या होगा तो reaction spontaneous भी हो सकता है non spontaneous हो सकता है तो कोशन आता है बताईए कब spontaneous होगा और कब non spontaneous होगा तो हम ऐसे बताएंगे देखो दोनो positive यानि क्लास के बच्चे बहुत intelligent क्लास के बच्चे intelligent तो समझ में आ गया अच्छा क्लास के बच्चे intelligent यानि temperature हाई रखिएगा तो बच्चे ठीकेंगे यानि कि temperature हाई रखिएगा तो आपका reaction is spontaneous हो और जो है और दो नेगिटिव तो लेवल को और केस वन का एक बार बताना बस एक बार दिखा दो केस्टू वन देखो केस्टू तो आसान था देखो ऐसे तुम ध्यान रखना कि डेल्टा एच निगेटिव यानि कि एक निगेटिव एक पॉजिव तो पहले में तुम्हें यादी 100 थ कर दिए और दूसरे को तुम निगेटिव करोगे तो रियक्षिन हमेस्वा नोन चित यह हमने ऐसे समझा भी था कि देखो एक निगेटिव एक पॉजिटिव यह हमेशा निगेटिव इयागा तोगुज्रिक हमेस्वय समाचू था हgy 125 12 Christوف करेच तू उसका खी निगजिव तो एक पॉस्टिव और दूसरा निगेटिव तो एक पॉस्टिव रहेगा दूसरा निगेटिव तो हमेशा रीक्षन नॉन स्पॉंटेनस कभी रीक्षन अपने से नहीं होगा ठेक है ना बाखी यह आपको स्लाइट सेयर कर देंगे आप इसको देख लिएगा और फिर फिर यहीं आपने यह हमने सारे पॉइंट कवर कर लिए कि जब निगेटिव होगा तो स्पॉंटेनियस जीरो होगा और तुम्हारा ग्रेटर हो जागा तो नॉन स्पॉंटिव है तो हाई टेंप्रेचर पर क्या होगा बताओ जल्दी बताओ अब देखो अगला जो है यह क्या कर रहा है दोनों निगेटिव यानि की बच्चे के लेवल लो तो लो टेंप्रेचर पर बताइए जब दोनों बच्चे बतलब लो लेवल के तो लो टेंप्रेचर पर क्या होगा तो आप अगर इस केस में क्या हो जागा रहा है तो इस केस में भी रेक्शन नौन इस्पॉंटे तो किया यह टेवल सभी को समझ में आया क्या तो पूछ लेगा ठीक है तो डाउट नहीं है तो यह कोशन अच्छा यह तो हमने करी लिया यह इसका एक्स्पानेशन दिया वा था यह कोशन आपको बताना है ठीक क्या कह रहा है मैं आपको कोशन समझा दे रहा हूं जल्दी से माइक ओन करके इंसर्ट देना देखते हैं क प्रडक्ट में बना PCL3 प्लस CL2 ठीक है तो यह देखो यह दूसरा सही है अच्छा दूसरा सही है अच्छा आपका कहना है सेकंड अभी देखते हैं तो एक रियक्शन है तो एक रियक्शन दिया हुआ है तो यह रियक्शन में क्या हो रहा है बॉंड टू टू आ है तो बॉंड तो भई आपने से टूटेगा नहीं और और कोशन आता है कि बताइए जो प्रोड़क्ट में है वो संख्या बर रहा है कि कम हो रहा है कि लास में देखो तो एंटरोपी भी बोलते हूं यानि कि दोनों बर रहे डेल्टा एच भी बर रहे हैं डेल्टा एसी बर रहे हैं तो रियक्स सेकेंड नंबर सही था तो जितने बच्चे ने इंसर बोला था हेमा प्रग्या नव्या रच्छा गोपाल तो उन सब के इंसर सही थे ठीक है ये आपका solution भी दिया हुआ है आप देख सकते हैं इसको फिर ये एक और question है इसका answer देखते हैं कौन बच्चा पहले बताता है क्या दिया हुए to CL gas convert कर रहा है CL to gas में कोई बच्चा answer बता है जल्दी से फटा क्या होना चाहिए option ये बताऊ option क्या option A इसका answer अलग अलग है इसको चैट बोक्स में डाल दो मैं इसको explain करता हूँ और देखते हैं किसका सही है ठीक है तो देखो आप लोग चैट बोक्स में डाल दो देखो ये जो रियक्शन है तुम्हारा क्या है chlorine है chlorine gas से CL2 gas में बन रहा है तो यह जो पता है nature cozy chlorine की फोर में प्रीटा bronze nature में chlorine ciel tu gas में ही फाया जाता है C2 gas फोर में पाये जाता है nightmare तो यह जो तुम्हारा है 2 Cel C2 में बन रहा यानि कि जब reaction क्या ben Moore डिय Mireya more stable more stable estate यह क्या tha less तो तुम यह ध्यान अखना जब भी less stable से more stable में जाता है ना कोई कोई compound reaction में less stable से more stable में जाता है तो वो reaction क्या होता है वो reaction actually exothermic होता है exothermic होता है और या फिर तुम ऐसे भी कह सकते हो कि exothermic क्यों होगा क्योंकि bond का टूटना तुमारा इंडो थर्मिक था तो bond का जूड़ना तो एकसो थर्मिक ही होगा पहला जो एक्जामपल हम देखे थे PCL-5 वाला इसमें bond टूट रहा था तो क्या था हीट दे रहे थे तो bond टूट रहा था तो हीट निकालोगे तो bond जूड़ जाएगा ठीक ऑपोजिट या फिर ऐसे भी कर सकते हैं कि क्लोडी मोर इस्टेबल में है लेस्टेबल से मोर इस्टेबल में जा रहा है तो रियक्शन अपने आप होगा एकसो थर्मिक होगा यानि कि ड डेल्टाइच नगेटिव अबड़गीUP से यह प्र socioD Dog में तो यह तुम्हारा एंसर सही में और डेल्टाइस की बात करें तो यहाँ पर डेल्टाइस सुम्हें पहले प्रॉड ability में क्या है एक मोल है Reactant में 2 मोल है यानि कि पहले class में 2 बच्चे थे बाद में class में 1 बच्चे हो गया यानि कि एक बच्च चला गया अब एक बच्चा हुआ तो amount गटा amount गटा यानि कि entropy क्या होगा गटेगा यानि कि delta S भी घट गया तो delta S भी negative, delta S भी negative तो इसमें तो maximum बच्चो ने एंसर गलत ही किया, किसके एंसर सही थे, अभी मैं देखके बदाता हूँ, बच्चे, बच्चे, और एक बच्चा है हूँ के वाल ए ए लिखते गया, इसने बार ए लिखा कि इसको ओबर कॉन्डोलेस था, नवीन चौहान का एंसर, ने ने यह तो पि C बाकि किसी ने नहीं लिखा या, सब मैंने लिखा था, हाँ, चाया, चाया ने लिखा था C, और चाया का ही एंसर सही हुआ, बाकि सब गलत थे, देखो, तो गलत है तो कोई बात नहीं, हमने कम से कम सीखने को तो मिला, क्या सीखने को मिला, कि देखिए, जब बांड तो इंडह स्टेवल फार्मनो में जा रहा है में जानता है तो क्या होता है तो डेल्टा एच निगेटिव और डेल्टा इस तो निकालना आसानी था किसी बच्चे को यह question नहीं संदना हो हां बच्चे समझ में नहीं आया एक बर और बता दीजी मैंने यह बोला कि तुम्हारा chlorine है रियक्टेंट में क्या है 2Cl है और product में क्या बना CL2 यानि कि 2Cl, Cl2 बन रहा है यानि कि क्या होगा, product में तुम्हारा Cl2 का structure क्या होता है ऐसे होता है न CL और CL, 2 CL ऐसे जूरे रहेंगे तो यानि क्या होगा, दो chlorine आपस में जूर रहे हो हैं तो जब आप bond तोड़ियेगा ना तो आपको hit देना पड़ेगा और जब bond जूड़ता है ना तो इसके ठीक खुल्टा क्या होगा? Hit release होगा यानि कि bond तोड़ना वाला जो process होगा वो endothermik हुगा तो bond जोड़ने वाला process एक्सो थर्मिक हो गया तो एक्सो थर्मिक तो एक ही option था option नमबर 3 या फिर यह भी कहा सकते थे कि क्लोरीन नेचर में यानि कि जबिद comment दैसे ये mysterious नेचर में जिस फॉर्मिक तहिए रहे तो वह तुमारा reaction अपने आप हो जाएगा Deko Chlorine इसका एक सो थर्मिक ही रेक्सवगा 2 से तो option नमबर 3 साही और किसी को कोई डाउंब सब्सक्राइब कर दो कि अवर सेर कि आवाज थी लाएन की मैंने अपने घर में लाइन पाल रखा बई जो बच्चा कलास में जवाब नहीं देगा ना उसके उसके सर पे उसके उसके इसके स्क्रीन सेर करना उसकी फोटो दिगा हो अच्छा तो अपने देखे साइस के शुड़े ना तो आभी सुचे ना कि लैंड सेर कोई कैसे पाल रखता या अच्छा नहीं नहीं आए यहां सब पोसिबल है इंडिया लेकिन सेर नहीं सेर तो यार हमें जिंदा ही रहने नहीं नहीं देगा नू में खा जाएगा और अब आते हैं थrard love of thermodynamics यह बहुत असान है यह तुम लोग इह बता दोगे गये कैसे तो अब बताओ जब temperature गएते तो entropy क्या होता है बढ़ेगा की घटेगा आप घ्राका पल पा देखे यह राख लंशच अब धया रहा था है तोस्कstill grass जाम भी पर्ढ़ा तो आपने सही बोला जब हम temperature बढ़ाएंगे तो entropy बढ़ेगा तो यह बता घटाऊगे तो entropy क्या होगा गटेगी घटेगी तेम्परेचर अगर बहुत घटा एंट्रोपी पर तो गटेगा तो अकर बाद तन्थार फिराफिस्ट बारेट यह सब्सक्राइब कि टेंप्रेचर जब 0 Kelvin हो जाएगा तो इंट्रॉपी भी आपका 0 हो जाएगा जीरो Kelvin में एक चीज तुम धियान रखना है 0 Kelvin की बात कर रहे हैं मतलब माइनस तू सब्सक्राइब कि यह कहता है कि एट एपसलूट जीरो जब आपका एपसलूट जीरो रहेगा तो इंट्रॉपी भी क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा देखो कितना असान लोग था यार सबसे असान लोग यह तो तुम लोग भी बता सब्सक्राइब करेंगे कितना असान है तो सब्सक्राइब कर और जीरो क्या हो जाएगा जयिए आपका नीचे भी लिखा हुआ है कि जब temperature absolute zero होगा तो आपका जो sir ये law किस ने दिया ये सायद law बच्चे नंस्ट ने दिया था नंस्ट ने सायद ये law दिया था अभी थोड़ा मुझे इतना ध्यान नहीं आ रहा इसको हम देख लेंगे ठीक है तो इस देखो क्या कर रहा है at absolute zero यानि कि जब temperature ये actually law नवद देखो क्या बच्चा लला इससे कुछ question भी नहीं बनता है ये आपको बस theory भी पुछेगा कि ये law क्या करता है कि इसका कोई numerical भी नहीं बन रहा है जैसे फर्स्ट लोग आमने कितना application देखा था delta u plus q plus w delta u is equal to q plus w इसका कोई नहीं बस theory पड़ो कहां नहीं इसका कोई यूजी नहीं कि इतना आसान theory है तो थर्ड लोग क्या कर रहा है जब temperature absolute zero हो जाएगा तो आपका entropy भी zero हो जाएगा और तुमारा structure जो होगा क्या होगा perfectly crystalline structure होगा समझ में है क्या third law of thermon enemy किसी को कोई डाउट यह तो किसी को कोई डाउट नहीं है अजा यह question तो मैं यह के वाल बता दू क्या second number option सही है क्या गलत है यह बताओ क्या यह second option सही यह गलत देखो क्या कर रहा है change in entropy यानि कि entropy के change क्या होता है delta is along with change in enthalpy यानि कि enthalpy के change delta is decide the fate of reaction fate मतलब reaction का किस्मत कर रहा है कि delta is और delta is दोनों मिल के क्या reaction के किस्मत decide करते हैं क्या क्या यह decide करते हैं इसमाफेट मतलब यह spontaneous non-spontaneous क्या यहीं दोनों मिल के और देखो reaction का किस्मत कौन decide करता है हमारे gips बाबा decide करते है gips बाबा कैसे decide करते हैं उन्होंने formula दिया था delta g ब्राबर delta h minus t delta s और देखो gips बाबा decide किसका use करके करते हैं वह यह इसी करते है यूज करते है delta s और delta h delta h और delta h तो question ने तो यहीं दिया हुआ था तो यह हमारा सही है नवीन आप बिल्कुल सही बोल रहे है answer सही एक बच्चे ने पहले ही message किया था क्या नाम था अच्छा पहले नवीन नहीं किया था जलत अब नवीन नहीं correction करके बोला सही तो समझ में आया क्या यह क्या यह समझ में आया क्या question यह सर्थ तो यह question आसान था यह question homework रहेगा आप इसका answer next class में बताईएगा और इसी के साथ यह हम आज की class over भी करेंगे question क्या है कि आपको बताना है delta g का value क्या आगे क्या कि डेल्टा यू में 2.1 क्या लिखा है kilo calorie kilo calorie kcal kilo kcal kilo calorie यानि कि अच्छा किस बच्चे ने पूछा नवीन ने पूछा क्या गोपाल ने पूछा इसका अदलब गोपाल इसको देखते solve करना है start में करते हैं बहुत अच्छे देखो delta g आपको निकालना है तो delta g का formula क्या होता है delta h minus t delta s तो देखो यहां पर delta s का value दिया हुआ है दिया हुआ है 20 kilo calorie 20 calorie दिया हुआ है temperature भी तुमारा दिया हुआ है 300 लेकिन इसने delta h नहीं दिया हुआ है delta u दिया है अब कैसे अगर delta h हमें पता चल जाए तो हम delta g find out कर सकते की नहीं क्या delta h पता चल जाए तो delta g पता कर सकते हो क्या क्या 100 अरे 100 मत यार मुझे पता है बहुत लेट हो गया लेकिन सो तो देखो टेला h क्या होता है । देल्टा h का फर्मूला होता है डेल्टा यू फ्लस डेल्टा इन जी आर्टीज डेल्टा अव्मारा एल्टा बिलू का वैलोाकिनतanga में दिया हुआ है क्या दिया होया निकिक्दाय को जाएंगा 2.1 कि एकई सो कैल्य के फिर का वैयलु क्या और का वैलु क्या होगा कैल्री में R वैलु अर कल्से उकल टू ओर टेम्प्रेचर आपका 300 कैल्वीन दिया यह अगर डेल्टा एन-जी हमें पता चल जा तो इन दोनों बच्चे ने बिल्कुल सही भूला, डेल्टा एंजी टू होगा, कैसे टू होगा? तो.. आपने तो gas 2 mol है, तो हम क्या लिखेंगे, 2, रियक्टेंट में gas कितने mol है, एक, नहीं, रियक्टेंट में gas तो एक भी नहीं है, जीरो है, लिक्विड है, तो 2-0, यानि की 2, तो delta NG का वैलू क्या जागा, 2 हो जाएगा, आर का वैलू 2 हो गया, टेंप्रेचर 300 हो गया, तो हम यह रखेंगे, डेल्टा H आजाएगा, फिर डेल्टा H का वैलू आप यहाँ पूटके जएगा, आपका एंसर आजाएगा, ठीक है, तो नवीन का वोलना है, 2.1, पच्छे, आप लगभग, आर का वैलू हम 2 लेंगे, सर एंसर इस 2.5, माइनस 2.5, आजा कनिश्का का एंसर अप्रॉक सखेंगे, देखो, आर जो है, आप अभी तक क्या लेते आया होंगे, आई थिंक आप आर लेते आया होंगे, 8.314 यहाँ पे, 0.083, हाँ, देखो, तो 8.314 कब लेते हैं, जब आर हम जूल मे लेते हैं, ध्यान अथना, 8.314 हम कब लेते हैं, जब आर जूल मे लेते हैं, और 0.0821 आप जो बोलना है न, वो कब लेते हैं, ATM-liter में लेते हैं ATM-liter में और R का-value अगर calorie में लेना होगा तो आप दो लीजेगा, दो calorie तो देखो ये question में देखो हर सारा unit क्या है क्यालरी में दिया है नदेल्टा-UV कैलरी में था, डेल्टा-S भी कैलरी में था, तो हम R को और पांच एड कर दिये या पांच आलू में तुम टमाटर ऐड ठोड़ी कर सकते आलू के साथ आलू ही एड होता है तो इसलिए जब यह है कैलरी है तो यह आपको तो आर भी तो calorie मिलेंगे ने तुम plus minus कैसे कर सकते हैं कि ऐसा हो सकता है कि माललो आपके पास 5 खरगोस थे 2 बिल्ली मर गया तो बताओ कितने खरगोस बचे अरे कोई question थोरी बटीगा 5 खरगोस थे 2 बिल्ली मर गया तो ऐसा थोरी 5 खरगोस में से 2 बिल्ली माइनस कर दें नहीं पांच खर्गोस थे दो खर्गोस मर गए तब आपके एंसर होंगे तीन खर्गोस बचे तो similarly यहाँ पे आपका कैलोरी में question दिया हुआ है तो आपको आर भी कैलोरी में ही लेना होगा समझ में आया क्या आया क्या तो क्या आज की क्लास हम यहीं पेंट करेंगे तो फिर मैं recording आप करता हूँ और किसी बच्चे वो कोई डाउट हुआ तो वो अपना डाउट पूचते है एक सेकेंड आपका डाउट हम अभी क्लिर करेंगे